CMIC की रिपोर्ट दुर्ग सेंटर फॉर मॉनेटरिंग इंडियन एकोनॉमी द्वारा जारी आंकडों के अनुसार 36 गड में बेरोजगारी 0.8 प्रतीशत है जबकि देश की ओसत बेरोजगारी दर 6.9 प्रतीशत है जो जुलाई में दर्श की गई है कॉंग्रेसी इसे 36 गड सर देश में सबसे नियूंतम इस्थान पर है CMIE के दोरा जारी किये गए इस आंकडे ने कॉंग्रेस जनों को नए उत्सा से भर दिया है जिनका मानना है कि सेंटरल फॉर मॉनेटरिंग इंडियन एकोनॉमी दोरा जारी किये गए यहां आंकडे प्रतीश सरकार की बहतर रोजगारी की और अग्रसर हो रहा है मानिनी भुपेज भगेल जी चत्रजगड के माटे पुत्र और ये शश्वी मुख्यमंत्री ने लगातार बेरजगारी कम करने के लिए बहुत सारे कदम उठाये उन्होंने प्रारम से ही जो ग्रामिन उद्ध्योग धंदे हैं उनको पुना इस्ताफित करना हमारे जो महिला सम्मुः बने हुए हैं उसके साथ ही साथ साकारी समितियां बना कर उन्हें रोजगार उपलब्द कराना विबिन प्रकार के जो उत्पाद हमारे गाओं में होते हैं जिनका सहीं उपयोग नहीं उपा रहा था उससे जो उनके विब्ब बंदगर पैक कर बाहर भेजने का जो काम, उसे निर्यात करने का काम हमारी सरकार कर रही है, उन्हें सहयोग कर रही है। उसके साथ ही साथ आपने देखा होगा, कि अभी सरकारी जो जितने भी विभाग हैं, चाहे वा शिक्षव भागो, स्वास्थ विभागो, या अन्य पुलिस विभागो सभी विभागों में लगाता नियुक्तिया निकल रही है जिससे यवाओं में सरकार के प्रती विश्वास जागा है और सभी जो है इसमें बढ़ चड़ कर भाग ले रहे वर्तमान में CMIE की जो रिपोर्ट है वह यह इस बात को प्रदर्शित करता है कि भुपेज बगेल सरकार 36 गड़ में बहुती अच्छे तरीके से काम कर रही है और यह प्रयास बहुती सार्थाक है कि यहाँ पर ब्रोजगारी बिलकुल कम है और आने वाले दिनों में हम यह कर सकते हैं कि ब्रोजगारी ना के बराबर यहाँ पर रही सभी के पास रोजगार होगा Central for Monitoring Indian Economy के जारी आँखणों को लेकर Congress प्रवक्ता देवेश मिस्त्रा ने कहा कि 36 गड़ में सरकार अपने सुवेवस्तित करमबध योजनाओं और छेत्री परंपरागत व्यवसायों के अन्रोप कारे कर रही है उनोंने कहा कि मुख्यमत्री बुपेश बगेल ने सत्तासीन होते ही उन रोजगार मूलक योजनाओं को किर्यानवित किया है जिससे 36 गड़ की अधिकांश आबादी को तुरंत रोजगार मिल गया और वे आत्मन्दिर भर हुए कॉंग्रेस प्रवक्ता देवेश मिस्रा ने विश्वास जताया है कि 36 गड़ जल ही शत्परतिशत रोजगार उपलब्द कराने में काम्याब होगा